जर्नल स्टो के कर्मचारी पर गोली चलाकर जान लेवा हमला करने वाला आरोपी गिरफतार वारदात में प्रयोग पिस्तॉल वा गारी भी बरामद 24 व पच्चीस नवंबर की रात को सेक्टर 22 गुरुग्राम में एक व्यक्ती ने जर्नल स्टो के कर्मचारी पर जान से मारने की नियत से गोली चलाए इस संबंद में पुलिस थाना पालम विहार गुरुग्राम में धारा 307 वर्शस्त राधिनियम की धाराओं के तहट मामला दर्च किया है आरोपी की पहचान जोगिंदर के रूप में हुई है आरोपी से पुलिस पूछताच में ग्यात हुआ कि यह सिगरेट पीते हुए स्टो में इंट्री कर रहा था तभी स्टो के सुरक्षाकर्मी ने इसको सिगरेट पीते हुए अंदर जाने के लिए मना किया तो इसने सुरक्षा कर्मी के साथ जगडा करते हुए अपने लाइसेंसी हथियार से उस पर गोली चला दी और अपनी गारी में सवार होकर वहां से भाग गया आरोपी के पास से वारदात में प्रयोग की गई एक पिस्टल, एक खाली कार्तूस वो एक गारी बरामत की गई है दिल्ली ग्लो न्यूस के लिए गुरुगराम से सतीश भारदवाज की रिपोर्ट तो उसके साथ गाली गलोच हुई और फिर गुस्य में आकर आरोपी ने गोली चला दी जिसके तैर थी फिर 307 का इक परचान दर्ज हुआ और क्योंकि वहां मौके पे जो फूटेज हासिल हुई उसमें सक्स की गाड़ी का नमबर हमारे पास मिल गया और फिर जब आगे इन्वेस्टिकेशन किया तो पता चला है कि यह जो के इंदर राना है जो कि सेक्टर पे इसका रहने वाला है आज इसको गिरफतार किया है क्या कुछ इसका रिकॉर्ड है किस अतियार से इसमें गोली चलाएगा इस आदमी को सन 2008 में लाइसेंस इस हुआ है और तबी से उसने लाइसेंस पे ही यह अतियार लिया है इसका प्रीवियस क्रिमिनल रिकॉर्ड तो कोई नहीं है पर इसके अतियार और पांच जो जिन्द जालिखार नहीं है और अपना खुद का बिजनस करता है तो इसके जो लाइसेंसे सब क्या उसको कैंसिल किया जाएगा इसमें आम्जेट के जो प्रोविजन से उसके तहार इसका हम हम रिकावर कर चुके हैं राउंड कर चुके हैं वो फर्दर कैंसलेशन की करवाय की जाए और अंको लिखेंगे और उसका करेंगे तो छो लिखेंगे और इंसर करेंगे ति इसका जो लाइसेंसा को एंसर हो ठीज़ाएं